नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। एक बहुत बड़ी खुशखबरी आप सभी के लिए है और ऐसे सारे अभ्यर्थी जो पिछले कई वर्षों से टीचिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, हालांकि उत्तर प्रदेश में उनके लिए एक कहीं ना कहीं गम का माहौल था, तमाम ऐसी वैकेंसीज थी जो आ सकती थी, आई नहीं। मैं चाहे यूपी टेट की बात करूं, सुपर टेट की बात करूं, मैं टीजीटी पीजीटी की बात करूं, वैकेंसी आई बट क्लियर नहीं हुई। और lt grade और जीआईसी प्रवक्ता के लगातार बच्चे तैयारी कर रहे हैं, तो टीचिंग एग्जाम की तैयारी करने वाले उत्तर प्रदेश के बच्चों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन खबर आपके लिए है कि lt grade जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा कराई जाती है, इससे पूर्व 2018 में वैकेंसी आई थी, कई वर्ष हो गए दोबारा ये वैकेंसी देखने को नहीं मिली। कारण क्या था? समकक्षता, और वो समकक्षता अभी बिल्कुल क्लियर हो गया है और अब उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग इसमें देरी नहीं करेगा। इसका विज्ञापन कुछ सप्ताह में, महीना भी नहीं बोलूंगा, कुछ सप्ताह में आपके सामने देखने को मिल जाएगा। तो अभी हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि अभी आप लोग ये थंबनेल देख लिए होंगे, उससे देख के यहाँ पे आए होंगे और इसमें जो आपकी समग्र जानकारी है वो मैं आपको देने का प्रयास करता हूं। क्या है, सबसे पहले इसमें देखते हैं, समकक्ष अर्हता निर्धारित एलटी प्रवक्ता भर्ती का रास्ता साफ। इसमें साफ साफ अगर आप इस पेपर कटिंग को देखेंगे तो विवाद के चलते लोक सेवा आयोग ने लौटा दिया था अधियाचन। इससे पूर्व में अधियाचन भी आया था, लगभग पांच हजार से ज्यादा पदों पे अधियाचन आया था, बट उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ये बोला था कि भाई इसका सबसे पहली बात है कि आप जो समकक्षता है उसका निर्धारण करके लाओ, वरना वैकेंसी बाद में फंस जाएगी। 2018 वाले में भी ऐसे हुआ, जो विज्ञान वाले को समथिंग के लेके बाद में जो जीव विज्ञान समथिंग करके था, तो उस कारण से कि अब मैं ये नहीं फंसाना चाहता हूं, जब एकदम क्लियर रहेगा तब इस वैकेंसी को मैं निकालूंगा। और उन्होंने इससे क्या कर दिया था, अधियाचन को वापस कर दिया था। दोबारा से आप यहाँ पे देखेंगे राजकीय माध्यमिक विद्यालय में सहायक अध्यापक एलटीएम प्रवक्ता के 5000 से ज्यादा पदों पर भर्ती समकक्ष अर्हता विवाद के कारण फंसी हुई थी और भर्ती के लिए भेजा गया अधियाचन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा लौटा दिया जाने के बाद निदेशालय ने समकक्ष अर्हता निर्धारित कर शासन को फिर से भेज दिया है। इससे भर्ती का रास्ता साफ हो गया है। शासन ने इस संबंध में पत्र मिलने के बाद लोक सेवा आयोग द्वारा भर्ती विज्ञापन जारी किया जाएगा। तो अब काम यह है कि शासन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को देगा कि समकक्षता क्या होगी, क्लियर हो गई है, अब आप भर्ती को क्या कर सकते हो, जारी कर सकते हो। तो जिस प्रकार से आपने देखा था कि आरओ में समकक्षता की वजह से आरओ वैकेंसी रुकी हुई थी और जिस दिन क्लियर हुई विद इन टू वीक वो वैकेंसी आ गई। तो सिमिलरली यहाँ पे देखा जा रहा है कि ऐसा माना जा रहा है lt grade की वैकेंसी आपका तीन या चार सप्ताह मैक्सिमम, मतलब आप ऐसे बोल सकते हो कि दिसंबर लास्ट जनवरी के फर्स्ट वीक में उत्तर प्रदेश लोक सेवा के वेबसाइट पर आपको देखने को मिलेगी। और इसका पेपर, अब सबसे बड़ी बात है कि आपने अभी हाल में खबर देखा होगा कि ये वैकेंसी अभी तक क्या होती थी, एक चरण में होती थी, 150 प्रश्न होते थे, जिसमें 120 आपका जो सब्जेक्ट होता था और 30 प्रश्न क्या होते थे, जीएस के प्रश्न होते थे। और क्योंकि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग करा रहा है तो उसके जीएस का भी लेवल काफी अच्छा होता था। 2018 वाले में अगर आपको मैं याद दिला दूं, वहां पे क्या था कि इन्होंने 40% जो एक आहर्ता समथिंग करके कर दी थी और बहुत सारे बच्चे ऐसे थे कि वो क्या हो गए थे कि आहर्ता ही नहीं क्लियर कर पाए थे। 2018 में कुछ ऐसा आहर्ता वाला केस आया था और लगभग पांच हजार दस हजार वैकेंसी आई थी, पांच हजार सीटें कारण से कि वो बच्चे क्लियर नहीं कर पाए थे, मिनिमम क्वालिफाइंग जो मिनिमम कट ऑफ था वो नहीं क्लियर कर पाए थे। एक मेरिट तो उनकी अलग से बनती है, लेकिन एक ये कैप लगा दिया गया था कि अगर टीचर आपको बनना है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्ती क्लियर करनी है तो मिनिमम इतने परसेंट आपको अंक अलाउ है। ये इस कारण से बच्चे क्लियर नहीं कर पाए थे। तो वो सारी चीजें आपको ध्यान में रखना है। अभी जो 2018 में तमाम गड़बड़ी हुई थी उनको दूर करने के लिए अब इन्होंने क्या किया है, इन्होंने प्रीलिम्स और मेंस दो चरण में कर दिया है। अब चांसेस ये है कि जो 30 क्वेश्चन पहले मेंस में पूछा जाता था जीएस में, वो क्वेश्चन ज्यादा थोड़ा बढ़ाया जाएगा, उसमें रीजनिंग भी इन्वॉल्व किया जाएगा, हो सकता है कि एक दो एप्टीट्यूड के क्वेश्चन इन्वॉल्व किए जाएं और उसमें हो सकता है एक दो उत्तर प्रदेश के क्वेश्चन इन्वॉल्व किए जाएं। कुल मिला के आपको 100 से 120 प्रश्न का क्या देखने को मिल सकता है प्रारंभिक परीक्षा, जो जीएस पे ज्यादा फोकस रहेगी, जिसमें आपकी सब्जेक्ट नहीं पूछा जाएगा। तो अब कहीं ना कहीं पहले से ज्यादा कठिन भी हो गया है lt grade परीक्षा निकालने को, क्योंकि पहले क्या होता था, टीचिंग एग्जाम की तैयारी करने वाले बच्चे सामान्य अध्ययन के ज्यादा स्टडी नहीं करते थे, अपना सब्जेक्ट करते थे। अब उन्हें अगर मैथ्स का टीचर बनना है तो history, geography, polity, science, economics सब पढ़ के चलना है, करंट अफेयर्स पढ़ के चलना है, साथ में रीजनिंग, थोड़ा बहुत मैथ्स, सब कुछ कवर करके वो चलना है। तो इस बात को ध्यान देना। हालांकि अभी ऑफिशियली कुछ भी नहीं आया है, बट जो मोस्ट एक्सपेक्टेड है ये मान के चलिए ऐसा ही होगा। तो दो चरणों में होगा, पहले प्रीलिम्स होगा, उसके बाद आपका क्या होगा, मेंस होगा। प्रीलिम्स आपका क्वालिफाइंग रहेगा, मेंस के आधार पे आपका क्या होगा, सिलेक्शन होगा। दोनों एमसीक्यू बेस्ड ही रहेंगे, ज्यादा चांसेस है ऑब्जेक्टिव रहेंगे, सब्जेक्टिव होने के चांस कम है। फिर भी मैं पहले से पूर्वानुमान नहीं लगा सकता हूं कि आयोग क्या सोचता है, क्योंकि आयोग अधिकांश जितने भी जो मेंस के पेपर होते हैं उसमें सब्जेक्ट लिखित पेपर लेता है, तो हो सकता है कि वो कुछ ऐसा कर ले, बट क्योंकि टीचिंग की वैकेंसी है तो अगर आप लिखित सब्जेक्टिव बहुत कम चांस है, है ना, फिर भी 50-50 चांस लेके चल रहे हैं। खैर जो भी होगा वो तो उस हिसाब से हम लोग देख लिया जाएगा। सबसे पहले फोकस ये है कि ऑब्जेक्टिव पेपर होगा और आपका प्रीलिम्स होगा, और प्रीलिम्स आपका समान अध्ययन पे आधारित होगा। तो जो बच्चे lt grade या टीचिंग में टीजीटी पीजीटी इन सब में अपना करियर बनाना चाह रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा मौका है, बहुत अच्छी वैकेंसीज भी है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग एक प्रतिष्ठित आयोग से आपकी कहीं ना कहीं प्रवक्ता की वैकेंसी भी है और बहुत बहुत बेहतरीन तरीके से आप इसमें सिलेक्शन ले भी सकते हो। अभी आपको तैयारी आज से ही स्टार्ट करनी पड़ेगी, ये दिमाग में रखते हुए कि हमें पहले प्रीलिम्स क्वालिफाई करना है। और team Pariksha plus LT grade के लिए जो प्रीलिम्स है, अभी फिलहाल प्रीलिम्स और मेंस दोनों निकालेगी, बट अभी फिलहाल प्रीलिम्स के लिए टारगेट बैच बहुत ही जल्द लॉन्च करने वाली है। एक दो दिन में आपको उसकी सूचना भी दी जाएगी और बहुत ही न्यूनतम प्राइस में आपको मिलने वाला है, तो आप कहीं मत जाइए। सबसे पहले तो आप Pariksha Plus चैनल, ये यूट्यूब चैनल जिस पे आप वीडियो देख रहे हो, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सारे इन्फॉर्मेशन मिलते रहें। और Pariksha Plus जो ऐप है गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए ताकि जब भी आपका कोर्स है आपको पहले पता चल जाए और आप अपनी तैयारी तुरंत प्रारंभ कर दो। इसके लिए मैं जल्द ही एक संपूर्ण जो वीडियो, आपकी डिटेल वीडियो क्या है, सिलेबस क्या है, आपका समकक्षता, सब कुछ मैं लेके आऊंगा। तो उस वीडियो को देखने के लिए आप लोग थोड़ा सा इंतजार करिए, एक दो दिन का मैं जल्द ही लेके आऊंगा। फिर मिलूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।